Hello dear learners, welcome to my channel Study from Home with Rachna ma'am. How are you all? I hope you all are fine. Students, आज हम लोग पढ़ेंगे collinear points and non collinear points, यानी कि आपको पता है कि हम Geometry पढ़ रहे हैं, राइट? तो इसके पहले मैंने सबसे पहला जो हमारा Geometry का वीडियो था उसमें मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया था what is point, line, line segment and ray, ठीक है। और जो हमारा सेकंड था उसमें भी हमने आपको बताया था कि प्लेन क्या होता है और इंसिडेंस प्रॉपर्टी बताई थी। और आज हम पढ़ेंगे हमारा collinear points and non collinear points, यानी किसे हम collinear points कहते हैं और किसे हम Non collinear points कहते हैं। तो चलिए आज देखते हैं what is collinear points. If three or more points lies in a straight line they are called collinear points. यानी कि अगर थ्री या थ्री से ज़्यादा पॉइंट है ना एक ही स्ट्रेट लाइन में क्या करें, लाई करें, तो वो हम उन्हें कहते हैं कि ये collinear पॉइंट है, ठीक है। आप नाम से ही समझ रहे हैं, यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, को। को मतलब क्या क्या होता है, साथ होता है ना, और लीनियर मीन्स एक ही लाइन में, जो एक ही लाइन में सात सात पॉइंट हो, सात मतलब बहुत सारे पॉइंट एक साथ हों, ठीक है, तो वो हम कहते हैं collinear पॉइंट। यानी आपको लेकिन ये बात रख, याद रखनी है कितने पॉइंट होने चाहिए, थ्री और मोर देन थ्री पॉइंट्स, ठीक है, या तो थ्री हो या थ्री से ज़्यादा पॉइंट्स अगर एक ही स्ट्रेट लाइन में लाई करते हैं तो उसे हम collinear points कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक लाइन है, इसमें कितने पॉइंट हैं, वन टू थ्री, यानी point R, point S, point T in a same line. यहाँ पर देखिए एक ही लाइन में तीनों ही पॉइंट्स हमारे हैं, तो इसे हम कहेंगे कि ये collinear points हैं, यानी को मतलब साथ साथ, एक ही लाइन में साथ साथ पॉइंट लाई कर रहे हैं, ठीक है, साथ ही साथ ये तीनों पॉइंट लाई कर रहे हैं, इसलिए हम कहेंगे इसे collinear points, ठीक है। Point R S T are collinear points since they lie on a straight line, ठीक है, और ये सेम लाइन पर, स्ट्रेट लाइन पर क्या कर रहे हैं, लाइन लाई कर रहे हैं, इसलिए ये हमारा क्या हो जाएगा, collinear पॉइंट हो जाएगा। ये जो भी टॉपिक्स हम लोग पढ़ रहे हैं बच्चों, और ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, क्योंकि ये छोटे-छोटे चीज़ें हैं जो कि कई लोगों को नहीं पता होती हैं, ठीक है, और कई बार बच्चे याद तो कर लेते हैं लेकिन समझते नहीं हैं। जैसे मान लीजिए क्लास फिफ्थ में उन्हें पढ़ाया गया और उन्होंने पढ़ लिया, क्लास सिक्स में जाके वो भूल गए, लेकिन मैं आपको ऐसा पढ़ाती हूँ कि आप वर्ड को देख के ही समझ जाएंगे कि इसका मतलब क्या है, ठीक है। तो आप वीडियो को ज़रूर पूरा देखिया करिए। कभी-कभी क्या होता है ना कि कुछ वीडियोज़ लंबी हो जाती हैं, लेकिन कुछ वीडियोज़ कभी-कभी छोटी रहती हैं, तो मैथ की वीडियो है तो हो सकता है लंबी हो जाए, ठीक है, तो लेकिन आपको पूरा देखना है वीडियो, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगी, ठीक है। तो आज मैं आपको बता रही हूँ ना कि collinear points क्या है, तो आप समझ गए होंगे। को मीन्स क्या होता है, साथ साथ, लीनियर मतलब लाइन में, ए ऐसे पॉइंट्स और पॉइंट्स मतलब पॉइंट्स, ऐसे पॉइंट जो एक ही लाइन में साथ साथ लाई करते हों तो उन्हें हम कहेंगे collinear points. लेकिन वो कितने होने चाहिए, थ्री या मोर देन थ्री होने चाहिए। अब आप मुझे बताइए जैसे मैंने ये लाइन ड्रॉ की और इसमें मैंने एक रखा एस, एक रखा क्यू, तो आप बताइए क्या ये एस और क्यू हमारे collinear points हैं? देखिए दोनों एक ही साथ एक ही लाइन में है, तो क्या ये हमारे collinear points हैं? ये हमारे collinear points नहीं हैं। क्यों नहीं है ये हमारे collinear points? क्योंकि जब अभी मैंने आपको बताया कि या तो थ्री होने चाहिए या मोर देन थ्री होने चाहिए, ठीक है। जब एक ही लाइन में हमारे थ्री या मोर देन थ्री पॉइंट हो, यानी कि अगर इसके बीच में मैं कहीं टी बना दूं या यहाँ पर मान लीजिए एस बना दूं, one two three four, four points हो गए ना, तो ये हमारे क्या हो गए collinear. देखिए एक ही लाइन में लाई कर रहे हैं तो ये हमारे हो गए collinear. तो आप ये अच्छे से समझ पा रहे होंगे कि collinear होने के लिए या तो थ्री या फिर थ्री से ज़्यादा पॉइंट्स लाई करने चाहिए सेम स्ट्रेट लाइन में, तो वो हमारे क्या हो जाते हैं, collinear points हो जाते हैं। ओके, अभी हम देखते हैं what is non collinear point, यानी कि फिर Non collinear point क्या होता है। ये तो आप पहले ही समझ गए होंगे, मेरे बताने से पहले ही आपको आ गया होगा। Non collinear यानी जो collinear ना हो उसे हम क्या कहते हैं, non collinear points. Like three points which do not lie in the same straight line called non collinear points, यानी कि ऐसे पॉइंट जो एक ही स्ट्रेट लाइन में ना लाई करते हो, ठीक है, जो डिफरेंट डिफरेंट कोई स्ट्रेट लाइन पे लाई कर रहा है, कोई लाइन से बाहर है, ठीक है, तो ऐसे हम इसे क्या कहते हैं, Non collinear points, ठीक है। तो ये हम अगर इसकी बात करें तो आप पिक में यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर पिक्चर जो मैंने बनाई है कि यहाँ पर ये हमारे collinear points नहीं हैं, ये हमारे Non collinear points है। वाई? Because यहाँ पे R and T lie on the same line but S does not lie, है ना। तो यहाँ पर आप देखिए एस जो है वो इसमें लाई नहीं कर रहा है, लेकिन आर और टी इसमें लाई कर रहा है, तो ये क्या हो गया, Non collinear. क्योंकि मैंने तो आपको collinear की बात बताई थी, तो collinear में आपके पास कितने पॉइंट, थ्री या मोर देन थ्री पॉइंट एक ही लाइन में होने चाहिए, और Non collinear में थ्री या मोर देन थ्री पॉइंट एक ही लाइन में नहीं होने चाहिए, तो वो हमारे Non collinear points हो जाते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ देखिए ये, अ, Non collinear हो गया क्योंकि एस जो है हमारा लाइन पर लाई नहीं कर रहा है, एक्सटर्नल है ये हमारा, ठीक है, यानी कि बाहर लाई कर रहा है, तो इसलिए ये हमारा क्या हो जाएगा, Non collinear पॉइंट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए point R S T are not are non collinear point since they do not lie in the same line. तो आप समझ गए होंगे कि collinear पॉइंट किसे कहते हैं और Non collinear points कैसे कहते हैं, ठीक है। बच्चों आपको पता है कि मैं आपसे हर वीडियो के लास्ट में क्वेश्चन पूछती हूँ जिसका रिप्लाई मैं आपसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर चाहती हूँ, ठीक है। तो आपसे मैं आज एक क्वेश्चन पूछती हूँ, तो यहाँ पर आपको बताना है कि एक मैंने ये लाइन ड्रॉ कर दी और आपको बताना है ये जो हमने ये पिक्चर ड्रॉ की है, आपको बताना है कि ये हमारा collinear points हैं या फिर non collinear points हैं, ठीक है। मैंने अभी आपको बताया what is collinear points and what is non collinear points, right. Three or more than three points lie on the same line is called non is called collinear points. But if all the points are not lying in the same line, that called non collinear point. अब आप स्मार्ट हैं तो आप अच्छे से बता पाएंगे कि ये जो मैंने क्वेश्चन पूछा है कि, uh, tell me this is collinear point और non collinear point, so you have to tell me on comment section. Okay, तो बच्चों आपको वीडियो पसंद आई हो, समझ में आई हो, तो सबसे पहले आप वीडियो खोलते इसे लाइक ज़रूर किया कीजिए, इससे मुझे अच्छा लगता है कि मेरे देखने वाले बच्चों को वीडियो पसंद आ रही है, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कीजिए और जितना हो सके उसे SHARE कीजिए। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, आप व्हाट्सएप के स्टेटस पे भी इसे लगा सकते हैं, अपने दोस्तों को भी भेज सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा इसे SHARE कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो SUBSCRIBE करना ना भूलिए। SUBSCRIBE करने के बगल में ही बेल आइकन आएगा जिसे प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। Okay, thank you.